हेलो दोस्तों S.k Electronics में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों एक मेरे पास असेंबल Led Tv आया रिपेयर होने के लिए। अभी मैं आपको दोस्तों इसमें सबसे पहले फॉल्ट दिखाता हूँ। मैंने ऑन किया और मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ, मतलब इसे ऑन करता हूँ। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसमें जो समस्या है वो देखना। ज़्यादातर समस्या हमारी ये भी आ जाती है कुछ समय, देखिए इस तरह की लाइनिंग बन जाती है, ब्लैक लाइनिंग या आपकी वाइट लाइनिंग या आपकी रेड लाइनिंग या ग्रीन लाइनिंग, कलर कोई भी हो सकता है। ज़्यादातर ब्लैक लाइनिंग की समस्या बनती है Led Tv में। तो दोस्तों इसका सही समाधान क्या है वो चीज़ बताएंगे, कैसे इसे ठीक कर सकते हैं वो चीज़ बताएंगे। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब अभी करो, अपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है। तो देखिए जो ये ब्लैक कलर की स्क्रीन पर लाइन देख रहे हैं, तो इन्हें रिमूव करने का क्या तरीका है सही, वो चीज़ बताएंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब हमारा पैनल होता है, Led Tv का जो पैनल होता है, जब उसकी कोफ में कहीं पे रिगस लग जाए या दब जाए या कट जाए या कोफ हमारी ख़राब हो जाए किसी वजह से, तो उस वजह से समस्या आती है। तो इसका सही समाधान क्या है दोस्तों, मैं आपको अभी इसे खोल के दिखाता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। मैं इसको रखता हूँ, देखिए तो दोस्तों मैंने खोल ली यहाँ पे। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो इसमें बॉडी कसी गई थी दोस्तों नीचे की तरफ, यहाँ पे जो इसकी कोफ है ये दब चुकी है दोनों तरफ से। देखिए पहले इसमें किसी ने जो बॉडी कसी होगी, कुछ रिपेयरिंग की होगी, तो दोस्तों इसकी जो कोफ है वो दब चुकी है। जब एक दो दिन चली होगी उसके बाद ये समस्या आई थी। कस्टमर ने कहा कि भैया मैंने कहीं पे रिकर रिपेयर कराई थी। तो जैसे मैं दोस्तों इसे कोफ को हिलाता हूँ तो दोस्तों हमारे देखिए साइड में हमारा फ़र्क पड़ता है, हमारी लाइन आती भी है जाती भी है। तो दोस्तों ये है जो प्रॉब्लम आती है हमारी कोफ ख़राब होने से आती है। अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों, जब ऐसी समस्या है तो उसमें आप दोस्तों साफ मना कर दीजिए कस्टमर को, ये नहीं होगा, पैनल ही चेंज होगा। दोस्तों दस बात झूठ बताने से अलावा एक बात सच बता दो तो वो बात अच्छा रहता है। दोस्तों मैं इधर उधर के भकावे में नहीं भकाऊंगा आपको, ना इधर उधर की बात बताऊंगा कि ये वो करना है वो कर लेना है ये कर लेना है। साफ साफ बताता हूँ दोस्तों, ये नहीं ठीक होता। आप ये कहेंगे कि ठीक होता है, दोस्तों होता भी है, बॉन्डिंग दोबारा करानी पड़ती है, रिपेयरिंग होता है, काफ़ी कॉस्टली हो जाता है और उसे लेने जाने में पैनल टूटने की भी संभावना बन जाती है। तो ये कोप जो है ना बाइंडिंग रिबाइंडिंग करानी पड़ती है और इसमें बॉन्डिंग करने से हमारी दोस्तों वो जान भी नहीं रहती है। अगर किसी वजह से चलो हो जाती है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क रहता है पैनल को ले जाने लाने में, ये बॉन्डिंग हमारी कोप नहीं डल जाती है। तो दोस्तों देखिए जैसे मैं इसको हिला रहा हूँ तो यहाँ पे कलर चेंजिंग हो रहा है इसका इसका जो ब्लैक लाइन आई थी ये दोस्तों हमारी बॉन्डिंग ख़राब होने से या कोफ ख़राब होने से ये समस्या आती है दोस्तों पैनल में। तो ये वैसे दोस्तों कोई बोर्ड का या कोई हमारे पार्ट का इसमें इश्यू नहीं है कि इसमें ये जंपर लगा दो लगा दो, फेक वीडियो बनाने दोस्तों हमें अच्छा नहीं लगता। दोस्तों एक वीडियो सही मिल जाए, सौ वीडियो ना देख के गलत, तो वो अच्छा रहता है। अब मैंने आपको साफ साफ बताया दोस्तों ये फॉल्ट क्लियर नहीं हो सकता बिना बॉन्डिंग के। अब बॉन्डिंग में दोस्तों रिस्क रहता है, पैनल को निकाल के अकेले ले जाओगे आप दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा रिस्क रहता है बॉन्डिंग मशीन पे या किसी पे बॉन्डिंग मशीन तो बहुत अच्छी बात है, वो कर लेगा।
वरना हर किसी पे दोस्तों बॉन्डिंग मशीन नहीं होती। ये कस्टमर साफ़ साफ़ मना कर दो पैनल ही चेंज होगा, अन्यथा से ऐसे ही चला लो जैसे आपका चल रहा है। दोस्तों ये बॉन्डिंग का फॉल्ट होता है। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, दोस्तों शेयर करना। ये फॉल्ट दोस्तों क्लियर नहीं हो सकता बिना बॉन्डिंग कराए। आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। Stay home, stay safe.